अद्धेक्ष मोदे, अद्धेक्ष मोदे, मैं सबसे पहले आपका धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने मुझे अपनी पार्टी की तरफ से राश्पती जी के अब राशन बोलने का मौका दिया है अद्धेक्ष जी, सत्ता पक्ष और विपक्ष, दोनों लगातार अपनी बात रख रहे हैं मैं सबसे पहले अद्धेक्ष जी आपको और आपके साथ साथ सभी चुने हुए सांसों को मैं बढ़ाई और शुब खामनाय देना चाहता हूं साथी साथ मैं सबसे पहले देश के उन सभी समझदार और इमानदार मद्धाताओं को धनिवाद जिन्होंने लोग तंत्र को एक तंत्र बनाने से रोका चुनाओ के समय पर देश जी ऐसा कहा गया कि चार सो पार मैं समझदार जिन्ता को फुर एक बाद धनिवाद दूँगा और मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि आवाम ने तोड़ दिया हुकूमत का गरूर दरवार तो लगा है पड़ा गमगीन में बेनूर है पर अध्यश मौदे दरवार तो लगा है पर बड़ा गमगीन गमगीन बेनूर है और पहली बार ऐसा लग रहा है हारी हुई सरकार ब्राजमान है जनता कह रही है चलने वाली नहीं सरकार अदेश मोदे जनता कह रही है चलने वाली नहीं यह गिरने वाली सरकार है और क्योंकि उपर से जुड़ा कोई तार नहीं, नीचे कोई आधार नहीं, अधर में जो है अटकी हुई, वो तो कोई सरकार नहीं दरसल पूरा इंडिया समझ गया है कि इंडिया ही प्रो इंडिया है इस शुना में इंडिया एलाइंस की नेतिक जीत हुई है ये पीडिया इंडिया की सकारत्मक राजनीत पॉलिटिक्स जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव पॉलिटिक्स की जीत हुई है ये इंडिया पीडिया की सोशल जेस्टिर मुहिम की विक्ट्री है दो हजार चौबिस का पड़ाम हम इंडिया वालों के लिए जिम्यदारी से भरा पैगाम भी है और अगर मैं यूँ कहें अद्देक्ष मौद है, कि 15 एगस्ट 1947 अगर उपने वेश्चिक राजनीत से आजादी का दिन था तो 4 जून 2024 देश के लिए संपटाइक राजनीत से आजादी का दिन रहा ये संपटाइक राजनीत के अंत और संपटाइक राजनीत की शुरुआत है जहां संपटाइक राजनीत का अंतुआ है, वहीं संपटाइक राजनीत की शुरुआत हुई है सबसे अच्छी बात हुई ये है कि इस चुनाओं में संपटाइक राजनीत की हमेशा के लिए हार हो गई है अद्देश मोदे कहने को सरकार ये कहती है कि ये फिफ्ट लाजेस्ट एकॉनिमी बन गई है और जीडीपी के मामले में फिफ्ट वर्ल्ड की एकॉनिमी बन गई है लेकिन अद्देश मोदे ये सरकार क्यों छिपाती है कि अगर ये हमारी सबसे लाजेस्ट एकॉनिमी अगर हम पांच में नंबर पर है तो हमारे देश की पर केमपिटा इंकम प्रतिव्यक्ति आए हमारे किस स्थान पर पहुँची है और हम लोगन तद्देश मोदे देखा है कि अगर दिल्ली की सरकार ने कहा होगा कि पांच टिलियन डॉलर की एकॉनिमी बनेगी तो जहां से पधान मंती जी छुन करके आते हैं वहां का प्रदेश के सरकार भी कहरें कि हम वन ठिलियन डॉलर एकॉनिमी बना लेंगे देश की एकॉनिमी कहां पहुँच गई पर केपिटा इंकम क्या है लेकिंगर उत्तव प्रदेश की एकॉनिमी को अगर वन ठिलियन डॉलर की एकॉनिमी बनना है तो कम से कम 35% की ग्रोथ चाहिए मुझे नहीं लगता है कि 35% की ग्रोथ उत्तपदेश पाप आएगा हम हंगर इंडेक्स में कहां खड़े हैं नीचे से कहां है जो 5th largest economy की बात कर रहे हैं वो inequality के parameter पे कहां खड़े हैं वो happiness index में कहां खड़े हैं और जो लोग चुनाओ को अपने तरीके से मोड़ते हैं मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि अद्धिक्ष मौदे इस चुनाओ के परणाम ने तोड़ने वाली रादनीज़ को तोड़ दिया है और जोड़ने वाली रादनीज़ की जीत हुई है इस चुनाओ में दन धन छल भल की नकारातन रादनीज़ के शिकस्त हुई है ये चुनाओ जोड़ेश का हुआ ये सकारात रादनीज़ का नया दोर शुरूआ है इस बार प्रो कॉंस्ट्रिक्शन वालों की जीत हुई है हम मानते हैं संविधान ही संजीवनी है उसी की जीत हुई है ये संविधान मंथन में संविधान रशकों की जीत हुई है अब उपर से नीची के राजनीद का अंत हो गया है अब नीचे से जो समाज की जो अबाज उठेगी वही राजनीद का आधार बनेगी मैं कहना चाता हूँ कि देश किसी की विक्तिगत मैंत्वकांशा से नहीं जन अकांचा से चलेगा मतलब अब मनमर्जी नहीं जनमर्जी चलेगी इस शुनाव का बड़ा पेगाम यही है अधेश मोदे बहुत सी बाते हुई है अगर उत्त्र प्रदेश की बात नहो क्योंकि अधेश मोदे सबसे बड़ा प्रदेश जाह है उसने हर बार दूसे दल को समर्थन दे करके सरकार बनाई मैं उन्हीं लोगों से कहना चाहता हूँ कि लोग क्यूटो की फोटो लेकर बनारस की गलियों से लेकर के गंगा जी तक ढून रहे हैं उनको लगता है जिस दिन मा गंगा साफ हो जाएंगी शायद उस दिन कहीं क्यूटो उसकी गोद में कहीं मिल जाएगा बनारसी लोग चाहते हैं कि कोई गंगा जी के भी तल में उतर कर उसका दर्द भी जाने उत्तव प्रदेश की जनता का बस यही आगरे है कि जिस गंगा जल को हाथ में लेकर सच कहनी की कसम खाई आती है कम से कम उस गंगा जल से तो जूट ना बूला जाएंगा जहां विकास के नाम पर खरवो रुपई की लूट का राच खोलते भर्ष्टाचार के गड़े प्रदेश का नाम खराब कर रहे है वहीं पहली वारिश में ही टपकती हुई छत और गिर चुकी स्टेशन की दीबार बेमानी की निशानी बन गई है अद्देश मौदे विकास का धेडोरा पीटने वाले इस विनाश की जमिदारी कब लेंगे और रही सचे विकास की बात तो हमने जो सड़क बनाई उस पर हवाई जाज उतरे थे और उत्तवपदेश की मुख्य नगरी में सड़कों पर नाव उतरी है और अभी बारिश और हो जाएगी तो नाव से भी चलना पड़ेगा यही स्मार्ट सिटी के जुमले का भी हाल है न तो जाम से चुटकारा मिला ना बन्यादी सुबद्याओं से कोई निजात मिली ना कोई बन्यादी सुबद्याओं मिल पाई है मुझे याद है देख्श मौदे देश के पधान सांसर जी ने आनाथ पश्चों के बारे में बहुत कुछ कहा था आनाथ पश्चों की समस्या से चुटकारा दिलवाने के लिए कव वादा किया हुआ लेकिन कई चुनाव बीद गए है अभी तक गन्य का भुकतान दो हफ़ते का वचन जो दिया था कहां दिया था अब तो वचन देने वाले को भी याद नहीं है हर बात को जुमला बना देने वाले लोगों के उपर से जनता का भरोसा उट गया है इसलिए बहुमत की सरकार नहीं है ये सहयोग से चलने वाली सरकार है डेबल इंजन की नाम पर उत्तर प्रदेश को टकरहाट के सिबा कुछ हासल नहीं हुआ है उत्तर प्रदेश में प्रहुत्व की लड़ाई दो लोगों को आपस में लड़ा रही है लेकिन उसकी मार जनता को सता रही है पिछले दस सालों की उपलब्दी वस इतनी रही कि एक सिच्छा परिच्छा माफिया का जनम हुआ अद्दैक्ष मौधैब जिस समय चुनाओं में थे और उत्तर प्रदेश में वो हलात देखे हैं कि नौजमान जब भी तैरी करकर के जाता था और परिच्छा दे करके लौटता था तो उसको पता लगता था कि पेपर लीक हो गया और उत्तर प्रदेश में केवल एक पेपर लीक नहीं हुआ है जितनी भी परिच्छा हुई है सब पेपर लीक हुए है केवल उत्तर प्रदेश ही नहीं मेमानी ने संसत की तरफ से सुन रहा था कई ऐसे प्रदेश हैं जहां पर परिक्षा हैं देने तो बच्चे गए लेकिन वहां भी पेपर लीक हो गया और अभी जब चार जून को रिजल्ट आया उसके बाद जो बात उठी है देश की सबसे प्रिक्षा उसका भी पेपर लीक हो गया और आखेकार ये पेपर लीक हो क्यों रहा है सचाई तो ये है कि ये सरकार पेपर लीक इसलिए करा रही है कि सरकार नौखरी नहीं देना चाहती रोजगार नहीं देना चाहती पिशले दस सालों की उपलब्दी बस इतनी रही है कि एक सिख्षा परिच्छा माफिया का जन्व हुआ है जिसने तथा कथित अमरित काल में वाओं के भविष्ट की आशाओं को ही जरूर आशाओं को ही जहर दे दिया है जो सरकार उमीद को मार दे वन नो तो वर्तमान को सदार सकती है न भविष्ट को समार सकती है सरकार आशा का प्रतीक होनी चाहिए निराशा का नहीं जन्ता चाहती कि हर समस्या के लिए बीते कलक की को जिमिदार ठहराने बहाने के बहाने को सरकार छोड़े और आने वाले कलकी बात करे अगले हजार साल के जूटे सपने दिखाने वाले अगले महीने होने वाली परिच्छों के लीग न होने की गारंटी कब लेंगे जनता अब न तो किसी बहकामे में आएगी और न किसी के बहलाबे फुसलाबे में आएगी जो लोग कहते हैं कि अमरित काल की बात करने वाले जनता का जागरण का अला गया है आज इस सदन में नई रानितिक जागरण के अनेक प्रतिनिदी बैठे हैं अब जब पुनर जर्मान अब जब बात होगी तो सची बात होगी और जनता को पूरी सचाई के साथ हम लोगनी जम्यदारी के साथ बात होगी अद्देश मौदे एक जीत और हुई है एक जीत और अद्देश मौदे हुई है मैं जानता हूँ सत्ता पक्ष बैठे वाले लोग समझ गए होंगे अद्देश मौदे जीत भारत के परिपक्र मताता की लोगकांदिक समझ की जीत है और हम तो अद्देश मौदे यही सुनते आए हैं होए वही जो राम रची राखा यह है उसका फैसला अद्देश मौदे होई वही जो राम रची राखा यह है उसका फैसला जिसकी लाठी में नहीं होती आवाज जो करते थे किसी को लाने का दावा वो हैं खुद किसी के साहरे के लाचार यह है उसका फैसला जिसकी लाठी में नहीं होती आवाज जो करते थे किसी को लाने का दावा वो हैं खुद किसी के साहरे के लाचार हम अयद्या से लाए हैं उनके फ्रेम का पैगाम हम अयद्या से लाए हैं उनके फ्रेम का पैगाम जो सच्चे मन से करते हैं सबका कल्यार सदियों में जन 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 गाता है जिनके गान अभैदान देती जिनकी मंद मंद मुस्कान मानवता के लिए उठता जिनका थीर खमान अद्देश मौदे जो असत्य पर सत्य की जीत का है नाम उफंती नदी पर जो बाने मर्यादा के बान वो है अबद के राजा पुरसोत्तम प्रभुराम हम अयुद्या से लाए हैं उनके प्रेम का पेगांब अद्देश मौदे अद्देश मौदे कुछ बाते हैं अद्देश मौदे कुछ बाते समय और काल से परे होती है इसलिए आज यहां उत्देश के सदन में पढ़ा गया एक शेर यादा गया जो तब सही था अब और सही थाब और सही थाबित हो रहा है इजाज़त हो अद्देश जी तो मैं अर्ज़ करूँ हजूरे अला आज तक हामोश बेटे इसी गम में हजूरे अला आज सक हामोश बेटे हैं इसी गम में मैं फिड लूट ले गया कोई जबकी सजाई हमने अद्देश मौद है मैं मोडल आफ कंड़क जब चुना हुआ लागू हुआ उस समय मैंने देखा कि कुछ लोगों पर महरवान रही सरकार और कमिशन भी काईस मौए बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहता हूँ अद्देश मौद हैं लेकिन कहीं न कहीं परश्चन उस संस्था पर भी लगा है और अगर उस संस्था पर परश्चन लगा है तो लगाने वाली सरकार की वज़े से लगा है इसलिए अगर निस्पक्ष होगी वो संस्था तो ना केबल हमारा लोगतंत स्वस्थ होगा बलकि हमारे लोगतंत और मजबूत दुनिया में दिखाई देगा अद्देश मौदे एबियम पे मुझे कल भी भरोसा नहीं था आज भी नहीं भरोसा मैं असी के असे सीड़ जी जाओं तब भी नहीं भरोसा और मैंने अपने चुनाओं में का था अद्देश मौदे कि एबियम से जीत करके एबियम हटाने का काम करेंगे ना एबियम का मुद्धा मरा है ना जाएगा खतम जब तक एबियम नहीं हटेगी हम समाजबादी लोग उस बाग पर अडग रहेंगे उत्तर प्रदेश अद्देश मौदे वो प्रदेश है जिसने सरकार बीजेबी की बनवाई एक बार नहीं दो बार बनवाई और उसी उत्तर प्रदेश के साथ कितना बड़ा भेदवाब उत्तर प्रदेश के साथ बड़ा भेदवाब मुझे याद है वो दिन जब प्रधान मंत्री जी एर फोर्स के सबसे भारी बहान हवाई जास से उतरे थे सड़क पर वो अलग बात है कि उस प्रदेश के मुख्य मंत्री उनके साथ नहीं बैठ पाये थे लेकिन वो एक्सप्रेस में जो बना था और आज भी जो उत्तर प्रदेश में बन रहे हैं वो उत्तर प्रदेश के बज़ट से बन रहे हैं लेकिन दिल्ली की तरफ से कोई एक्सप्रेस में अभी नहीं दिया गया है ना केबल इंट्रा सेक्शन में भेदवा हुआ है बलकि हमें याद है कि पधान मंती जी ने बड़े पेमाने पे गाउं गोद लिये थे और सोची है अगर देश के पधान संसर्द अगर किसी गाउं को गोद ले ले और उस गाउं की तस्वीर न बदले तो शायद मैं नहीं समझता हूँ कि किसी गाउं की तस्वीर दस साल में बदली होगी मुझे वो गाउं जिसको उन्होंने गोद लिया जो पधान मंती जी की आदर सी होजना थी उसके तहर जो गोद लिया गया था गाउं वो पांच बर्स पहले खुब शोर हुआ था कि बनारश शहर की तरह डोमरी में चम चमाने लगे गया एक गाउं हाकिकत में कुछ नहीं हुआ उसकी दुर्दसा वैसी की वैसी है जैसे था गाउं वैसा ही का वैसा है तूटी सड़कें कच्ची पगडंडिया उखडे और तूटे हुए इंट के खंजे बदहाल हैंड पंप पावर डूम और पंखे के जाली के कार खाने को आखर कब तक रफ्थार मिलेगी जो उस गाउं में काम होता था लोग करते थे खाली पड़े रसोई गैस के सिलिंडर अंदा धुंद बिजली कटोती के बीच इस गाउं के लोगों को हर सुबह मज़ूरी की कभी न खत्म होने वाली तलाश आखर कब पूरी होगी तो सुचि एक गाउं की तस्वीर ये है जो गाउं कभी गोद लिया गया था उस गाउं की भी तस्वीर नहीं सुदर पाई है जो भाजपा के स्मान सिटी के जूटे सपने में गाउं के लिए कोई जगह नहीं है अपने गाउं गोद रहने की जो बात कही थी क्या वो भी जुमला था देख जी पता नहीं जिस गाउं को गोद लिया था उसका नाम भी किसी को याद है की नहीं मैं नाम पूछ करके किसी को श्रमिन्दा नहीं करूंगा क्योंकि अगर नाम याद है तो ये तो और भी बुरी बात है कि अपने नाम याद रखने के बाद भी कुछ नहीं किया जिसे गोद लिया जाता है उसे अनाद बना कर छोड़ देना अच्छी बात नहीं है और अगर तस्वीर अद्देश मोदे बदली हो दस साल में उन तमाम गोद लियुए गाओं की तो मैं सत्ता पश्की लोगों से कहूँगा जरूर इस सदन में बात रख जरूर बताएं आप जो बात कभी अद्देश मोदे कास सेंसस की उठी थी हम उस कास सेंसस की पक्ष में हैं कि बिना कास सेंसस के समाजिक न्याज संबब नहीं है सब को हग दिलाँ पाना मुश्किल है अद्देश मोदे राश्पती जी के अभाषण में अगनी वीर को लेकर के जो चिंता विपश्की थी और देश के नौजमानों के थी वो चिंता वैसी की वैसी बनी है अद्देश मोदे मैं ये कहना चाहता हूँ मैं खुद मिर्टी स्कूल से पढ़ा हूँ मेरे साथ के बहुत बड़े पैमाने पे लोग फाज में मैंने समय समय पे जो मेरे साथ पड़े जो सीनियर थे उनसे भी जानकारी हासिल की है बड़े बड़े आफसर से मैंने पूछा है वो शायद आपको न बता पाएं लेकिन दभी जोमान में उन्हों नहीं कहा है कि देश की सुरच्चा के साथ अगनी बीर जैसी वेवस्ता लागू करने से समझाता हो रहा है अद्देश मौदे किसी भी देश की सबसे बड़ी प्रात्यमिक्ता अगर कोई है तो वो देश की सीमाओ की सुरच्चा है अगनी बीर जैसी वेवस्ता से कभी संबब नहीं है अद्देश मौदे हम अगनी बीर वेवस्ता को कभी सुखार नहीं कर सकते हैं आज नहीं कल कर नहीं बाद में जब कभी भी सत्ता में इंडिया गड़ बंदन आएगा अगनी वीर विबस्ता हमेशा हमेशा के लिए कटन हो जाएगा अद्देक्ष मौते जिन्होंने कहा कि हम आए किसानों की दो गुनी कर देंगे आज किसान पूरा देश का देख रहा है कि उसकी आए कहां दो गुनी हो गए और जिस तरह महंगाई बड़ी है सरकार बताए कि महंगाई इस बढ़ें पे उसकी आए कितनी होनी चीए और जो इंट्रासेश्चर की बड़ी बातें की गई थी कि MSP लागू करने के लिए एंट्रासेश्चर का इंट्रासेश्चर तयार होगा लेकिन जहां तक मैंने उत्त्रपदेश में देखा है अगर इस सरकार में एक भी नई मंडी बनी हो तो मुझे सरकार बता दे अगर सरकार की तरफ से एक भी मंडी दस साल में बनी हो तो जरूर सरकार बताए जो सरकार मंडी नहीं मना सकती है उस पर MSP का भरुसा कैसे कर सकते हैं यह उन्होंने MSP का भरुसा दिलाया था हम अद्धेक्ष मौदे आपके मादम से यही कहेंगे कि जो राश्पती के वाशन में लीगल गारंटी MSP को मिलने चाहिए थी वो क्रॉप्स को नहीं मिली है ना केबल फसलों को मिले बड़की हॉर्टी कल्चर क्रॉप्स को भी MSP देने का फैसला हो जिससे कि हमारा किसान खुशाल हो सके साथी साथ OPS की बात अविवाशन में नहीं आई है Old Pension Scheme लागू हो जिससे हमारे तमाम सरकारी कर्मचारियों का भविस बन सके और देश की एक बड़ी आबादी जहां से मैं छुन करके आता हूँ उत्तरप्रदेश जहां बुनकर नकेबर उत्तरप्रदेश बलकि देश के कोने कोने में बुनकर समाज की लोग बड़े पहमाने पर रह रहे हैं लेकिन बुनकरों को जो सुबिधाय मिलनी चाहिए वो भी सरकार में नहीं मिल पा रही हैं जो प्रदेश सरकारों ने कभी बुनकरों के लिए योजनाय चलाई थी, वो भी अद्देश मौदे बंद कर दी हैं, मैं अंत में इतना ही कहना चाहूंगा, कि इस सरकार ने नौजमानों को नौकरी नहीं दी है, नौकरी और रोजगार उनसे च्छीने हैं, बहुत नौकरी च्छीनी है, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, अद्देश जी, इसलिए मैं कहूँगा कि आपके राज में नौकरी की उम्मीद है, न रोजगार, क्योंकि आपने छोटे कारवई तक को इतना छोटा बना दिया है, कि न तो वो अपना पेड भर सकता है, न किसी को नौकरी पर रख सकता है, जो कुछ पद निकलते भी हैं, तो उन पर लेट्रल इंडी के नाम से पिछले दरवाजे से कुछ खास संगी सातियों को रख लिया जाता है, आरश्ण का हक नौट फॉन सुटेवल के नाम पर हर्पा जा रहा है, और अरश्ण के साथ इतनी खिलवार किसी सरकार ने ने की होगी, जितनी खिलवार इस सरकार ने की है, जहां सरकारी नौक्रियां नहीं दी जा रही हैं, और सरकारी नौक्रियां इसलिए नहीं दी जा रही हैं, क्योंकि उन्हें आरच्छर देना पड़ेगा जिस प्रदेश से मैं आता हूँ जिस प्रदेश से मैं आता हूँ वाँ सबसे बड़े पैमाने पे नौजमान बिरोजगार है और पिछले दस साल में जो कोश्चन जो पेपर उन्होंने लीड कराए है वो इसलिए कराएं क्योंकि नौक्री ना देनी पड़े और अगर नौक्री देनी पड़ेगी तो उन्हें आरशर भी देना पड़ेगा ये जान बूच करके सरकार नौक्री और आरशर के साथ खिलबार कर रही है मैं अद्देक्ष मोदे अंत में इतना ही कहना चाहता हूँ आशा है ये सरकार तब तक चलेगी तब तक उसके केंद में इस देश का हरे गरीब सोशित वंचित फीरित पिश्रा दलित अलप संक आदिवासी महिला युवा छोटा कारुवारी इमानदार नौकरी पेशा आम आदमी और कमचारी अधिकारी मज़ूर और किसान होगा नाकी धनवान होगा और शासन के आधार पे समधान होगा वा जुम्लों की जगे सच में महगाई विरुजगारी भष्टाचार गरीबी भुकमरी संपताई इंसा दलित वा महला उत्पिधन समाजे के न्याई जैसे मूलभुत मुद्दों का समाधान होगा और भोजन विजली पानी दवाई पढ़ाई जैसी बनियादी जरूरतों के लिए कागजी उजनाओ की जगे सच में इंतजाब होगा मैं एक बार फिर उत्तव प्रदेश की समझदार जनता द्वारा सबसे बड़ी पार्टी चुने जाने के साथ साथ इंडिया गड़बंदन समाजवादी पार्टी एक ओंगेस को सबसे जादर सीटें जिताएं उसके लिए मैं उत्तव प्रदेश की जनता का बहुत बहुत थने बार और आफ़ार भी पढ़ता हूँगा मुझे उमीद है कि अगली बार जब राश्पती जी का भाशन हो वो सरकारी भाशन ना हो सच्चाई के साथ सरकार अपनी बाते नखें इनी शब्दों के साथ में आपका बहुत बहुत थने बाते नखेंगा